दोस्त, railway group D cutoff के बारे में बात करेंगे, जिसका एग्जामिनेशन जल्दी ही समाप्त होने वाले है, यानी सत्रह दिसंबर को लगभग ग्रुप डी का एग्जाम समाप्त होगा। और यहाँ हम पूरी बोर्ड की बात नहीं करेंगे, ओनली फॉर चंडीगढ़। तो चंडीगढ़ आपको पता होगा नॉर्दर्न रेलवे के आर आर सी दिल्ली के अंदर आता है, रेलवे रिक्रूटमेंट सेल दिल्ली के अंदर आता है। और यहाँ हम ऑफिशियल कटअप की बात करेंगे दो हज़ार तेरह, दो हज़ार बारह और दो हज़ार दस का, यानी तीन साल का, और दो हज़ार अठारह का कटअप के एक्सपेक्टेड के बात करेंगे। तो ये है हमारा वीडियो। इसमें हम अगर जानना चाहें तो सबसे पहले हम R R C Chandigarh, R R B Chandigarh और आर आर सी दिल्ली के बारे में यहाँ सबसे पहले आपको जानना होगा, जिसका मुख्यालय बड़ौदा हाउस न्यू दिल्ली पे है और इसके अंतर्गत ये छः डिवीजन आते हैं। तो आपकी अगर पोस्टिंग में ज़्यादा इंटरेस्टेड है तो पहले जान लीजिए कहाँ कहाँ पोस्टिंग हो सकता है। दिल्ली वन, दिल्ली टू, दिल्ली का एन सी आर रीजन का कवर है, फिर उधर आपका जिसमें आपका गुड़गांव रिलेटेड जितने भी है, गुड़गांव, आपका फरीदाबाद, दिल्ली, गाजियाबाद, ये सारा दिल्ली वन और टू में आता है। तो ये सब दिल्ली का मेन सिटी है और यही बढ़ाता है cut off. Delhi one and Delhi two सबसे ज़्यादा कटअप को थोड़ी पिकअप कराता है। उसके बाद लखनऊ का कुछ पार्ट है, तो लखनऊ में लोग कहेंगे कुछ गोरखपुर में भी लखनऊ आता है, गोरखपुर आर आर बी के अंदर। तो इसमें से लखनऊ का कुछ पार्ट, मुरादाबाद, अम्बाला और फिरोजपुर। तो आप देख सकते हैं दिल्ली एन सी आर आपका हो गया, आपका दिल्ली में यू पी का कुछ पार्ट हो गया, लखनऊ पूरी तरह से यू पी में आपका है, मुरादाबाद भी कहें तो यू पी में है, अम्बाला आपका हरियाणा में है और फिरोजपुर कहें तो पंजाब में है। तो ये इतनी एरिया का एक कवर करता है नॉर्दर्न रेलवे, जिसका मुख्यालय बड़ौदा हाई नई दिल्ली आर आर सी दिल्ली के अंदर आता है और वैकेंसी कंडक्ट करता है आर आर बी चंडीगढ़। तो बने रहिए इस वीडियो में, इसको हम बताते हैं आपको डिटेल में।
रेल एवं मेट्रो रेल से संबंधित किसी भी वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए railway life L P channel को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में शेयर करना मत भूलिए।
आप यहाँ देख सकते हैं R R C N R, N R को आप मतलब समझ ही गए होंगे, northern railway dot O R G है। ये उत्तर भारतीय कक्ष उत्तर रेलवे का मुख्यालय है और रिक्रूटमेंट सेल है वो आपका एग्जाम कंडक्ट होने के बाद सारी प्रोसेस आर आर सी करता है। एग्जाम कंडक्ट करने का काम आर आर बी का है, उसके बाद जो भर्ती प्रक्रिया होती है वो आर आर सी कराती है। तो यहाँ आप आर आर सी में जाएंगे तो हम ग्रुप डी की कटअप की बात कर रहे हैं, तो कुछ लोग कहेंगे कि इधर उधर की बात कर रहे हैं, तो डायरेक्ट ग्रुप डी की कटअप पे आते हैं। तो आप नीचे की तरफ इसमें आएंगे तो देखिए हम पहले दो हज़ार दस से शुरुआत करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दो हज़ार दस, दो हज़ार दस का ओपन वैकेंसी जो आर आर सी के लिए था, ग्रुप डी के लिए, उसमें कैंडिडेट का देखिए जनरल कैंडिडेट ये फाइनल है, ध्यान दीजिएगा ये सेलेक्टेड कैंडिडेट के लिए है जो फाइनल हुए हैं पी ई टी और मेडिकल वेरिफिकेशन के बाद का। तो यहाँ देख सकते हैं ninety seven point one one, eighty seven O B C के लिए eighty seven point zero eight, S C का एटी पॉइंट जीरो वन और एस टी का eighty three point three eight है। तो ये ऑफिशियल डाटा है, इसमें आपका पी ई टी मतलब फिजिकल एजुकेशन इफिशिएंट टेस्ट का भी मार्क्स जुड़ा हुआ है पी टी ई का, तो ध्यान दीजिएगा ये इतना कटअप है। उसके बाद अगर बात करें और बाकी सा, सारा का है, पी एच का देख सकते हैं एक सौ दो है जो बहुत ज़्यादा है। और उसी तरह आप कह सकते हैं कुछ वेटिंग में डाला गया था उसका भी लिस्ट है। तो दो हज़ार दस आपके पास क्लियर हो गया कि कटऑफ कितनी जाती है इस सेक्शन का। उसके बाद हम दो हज़ार तेरह की बात, दो हज़ार बारह की पहले कर लेते हैं, उसके बाद तेरह की करेंगे। तो दो हज़ार बारह है, यहाँ पे आप देख सकते हैं दो हज़ार बारह है। और cut off for P T P E T के लिए है, टेस्ट के लिए, इफिशिएंट टेस्ट के लिए। तो यहाँ पे आप देखिए जनरल के लिए आपका है पचहत्तर पॉइंट फिफ्टी नाइन, बिल्कुल नॉर्मल है, बहुत ज़्यादा नहीं है। अगर हम एन सी आर की बात करें और चंडीगढ़ की बात करें और दिल्ली की बात करें तो ओ बी सी में sixty nine point six seven है, एस सी के लिए पैंसठ पॉइंट सेवन नाइन है, एस टी के लिए तिरसठ पॉइंट फाइव है। उसके बाद कटअप के बाद जो पी टी आया था वो इक्यासी बढ़ गया है, पचहत्तर से इक्यासी हो गया। उसके बाद आपका ओ बी सी में छिहत्तर हो गया, एस सी में इतने हैं, एस टी में सत्तर है। उसके बाद हम बात करें अगर दो हज़ार तेरह का जो लेटेस्ट वैकेंसी है, इससे पहले वाला दो हज़ार अठारह से पहले दो हज़ार तेरह का था, उसमें अगर बात करें तो उसमें आप देख सकते हैं यहाँ पे कटअप आपको दिल क्लियर दिया हुआ है दो हज़ार के तेरह के टर्म में, पहले पी ई टी के लिए और उसके बाद कैंडिडेट रिजर्व के लिए है, और कुछ कैंडिडेट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद जो फाइनल था वो ज्वाइन मेडिकल के लिए उसका भी कटअप दिया हुआ है। तो देख सकते हैं eighty four point zero two general के लिए, और ये सभी आर आर बी में पटना आर आर सी हाजीपुर वाला है उसके समथिंग ये कटअप था। ओ बी सी है, एस सी है, एस टी है और एक सर्विसमैन का देख सकते हैं तीस था। तो ओ बी सी का सतहत्तर पॉइंट तिरपन है, पचहत्तर तिहत्तर पॉइंट तैंतीस एस सी के लिए है, एस टी के लिए साठ पॉइंट सेवेंटी नाइन। उसके बाद पी ई टी के बाद मेडिकल के लिए जो बुलाया गया था वो सतासी पॉइंट पैंसठ हो गया था you are के लिए, ओ बी सी के लिए इक्यासी पॉइंट सड़सठ है, एस सी के लिए सतहत्तर पॉइंट तेईस है, एस टी के लिए सड़सठ पॉइंट उनचास है और एक सर्विसमैन का तीस पॉइंट तैंतीस है। तो ये आपने कटअप जो देखा ये सारे डिटेल में आर आर सी के ऑफिशियल वेबसाइट पर है, इसमें हमने कुछ एडिट नहीं किया। लेकिन अब हमारी बारी है दो हज़ार अठारह का। दो हज़ार अठारह का क्या हो सकता है जो एग्जामिनेशन सत्रह दिसंबर को समाप्त हो। अभी हम बात कर लेते हैं चंडीगढ़ के रिगार्डिंग ही दो हज़ार अठारह का एक्सपेक्टेड कट ऑफ। तो ध्यान दीजिएगा, ये पूर्णतः अनुमानता है, इसमें हो सकता है थोड़ी बहुत डिफ्लेक्शन हो सकता है, लेकिन जैसा बिहेवियर इस बार का कंपटीशन का रहा है, क्वेश्चन लेवल जो करंट अफेयर का आया है और C B T test, C B T test इस बार बहुत इंपॉर्टेंट रोल कर रहा है। लोगों का अटेम्प्ट सौ क्वेश्चन टाइम के अंदर नहीं हो पा रहे हैं, तो यहाँ दस मार्क्स लोगों का छूट रहा है, यानी सौ नंबर की एग्जामिनेशन इक्विवेलेंट टू नब्बे एग्जामिनेशन के समथिंग हो रहा है एवरेज के लिए। तो कह सकते हैं पिछले बार से दस नंबर अगर जो छूट रहा है वो नीचे की तरफ कटअप लाएगा, एकदम श्योर है, इसके लिए मैं कंफर्म हूँ। और ये कटअप कितना होगा उसके बारे में अनुमानता बात करते हैं पूरी तरह से। तो टोटल कैंडिडेट अनऑफिशियल है, अनुमान के अनुसार सत्ताईस लाख चंडीगढ़ में अप्लाई किए हैं और टोटल पोस्टों की संख्या है सात हज़ार आठ सौ बत्तीस। ये ऑफिशियल डाटा है सात हज़ार आठ सौ बत्तीस पोस्ट की। और कहें तो पी ई टी में कुछ लोग बोले हैं दो आया दो गुना लेगा, और कहीं कहीं बताया जा रहा है कि ये रिवाइज करके आया है कि तीन गुना लेगा। तो तीन गुना अगर लेता है तो करीब करीब ये समझ सकते हैं आठ के चौबीस, करीब तेईस हज़ार कैंडिडेट जाएंगे किसमें, पी ई टी टेस्ट के लिए। अगर तीन गुना लेता है तो ये एग्जाम्पशन हम करके चलते हैं, लेकिन दो गुना नोटिफिकेशन जो पहले आया था उसमें दो गुना था, तो तीन गुना हम मान लेते हैं तेईस हज़ार कैंडिडेट जाएंगे। तो इसके लिए कट ऑफ क्या हो सकता है, कितने जाएंगे, तो हम बात करेंगे रॉ मार्क्स का सबसे पहले और एक नॉर्मलाइजेशन मार्क का। तो कुछ लोग बोलेंगे कि ये दोनों में क्या अंतर है, तो रॉ मार्क्स वो नंबर है जो आपने सौ में से लाया है डायरेक्टली। तो यहाँ मेरा कटअप रहेगा सभी कैटेगरियों का कंबाइंड के लेके मेरे तरफ से पैंतालीस से पचपन। अगर आप नंबर लाते हैं तो पैंतालीस की तरफ कहें तो आपका S C S T candidate के लिए, और पचपन की तरफ कहें तो आपका जनरल कैंडिडेट के लिए। लेकिन लोग कुछ लोग बोलेंगे कि इतनी सिलेक्शन इतनी कम में कैसे हो जाएगी, तो ध्यान दीजिएगा उसके बाद आपका बढ़ेगा नॉर्मलाइजेशन मार्क्स। जब नॉर्मलाइजेशन होगा तो ये कुछ लोग अटेम्प्ट नहीं कर रहे हैं, कुछ लोग कर रहे हैं, उसका बेनिफिट प्रश्न लेवल हार्ड इजी का बेनिफिट आपको यहाँ मिलने वाला है। और ये बेनिफिट होके हम, मेरा पर्सनल अनुमान है जिसका पैंतालीस नंबर था कम से कम ये पचपन अंठावन और इधर कहें तो अड़सठ के आसपास आ जाएगा। तो ये मेरे तरफ से कटपट कट ऑफ आपके लिए है अंठावन से अड़सठ या पचपन से पैंसठ समथिंग, प्लस माइनस दो हो सकता है, इतना एग्जैक्ट कोई नहीं बता सकता, तो प्लस माइनस एक दो तीन चार हो सकता है सभी कैटेगरियों के लिए। तो ये कट ऑफ है। और ये कैसे हुआ, जैसे मैं बता रहा हूँ, पिछले साल का आपने कट ऑफ देख लिया, दो हज़ार तेरह का देख लिया, चौरासी था, और चौरासी से दस पर दस प्रश्न लोगों को इजी छूट रहे हैं इस बार, तो चौरासी में से दस अगर करते हैं तो चौहत्तर ऐसे हो रहा है। कुछ आपका प्रश्न लेवल डिफिकल्ट आ रहा है तो चार पांच प्रश्न यहाँ भी अगर घटा दें तो अड़सठ के पास आ रहा है। और कैंडिडेट पर पोस्ट की संख्या से अगर देखें तो पिछले बार से कम है इस बार इस टर्म में, क्योंकि वैकेंसी ज़्यादा है और वैकेंसी के ज़्यादा होने के कारण कुछ लोग एग्जाम भी काफ़ी काफ़ी छोड़ रहे हैं। करीब पैंसठ या साठ परसेंट अटेंडेंस है एग्जामिनेशन में, कई जगह ज़्यादा भी है लेकिन कुछ जगहों पे ये एवरेज आ रहा है। तो ध्यान दे सकते हैं, मेरे तरफ से ये कटअप रहेगा। और ये वीडियो देखने के बाद आपको ये नहीं कह रहा हूँ कि इस पर भी पूरी तरह से आप फैत हो जाए, लेकिन जब आपका कटअप आएगा तो ज़रूर बताइएगा कि ये कटअप इतना हुआ या नहीं हुआ। और जैसे ही ऑफिशियल वेबसाइट पे आएगा तो हम आपके साथ फिर से डिस्कशन में शामिल होंगे। Thank you, धन्यवाद।